फ्रेंड्स, मैं B K Singh सर। आपकी डिमांड के बाद मैं आज साइंस का TIME MANAGEMENT प्लान जो CBSE बोर्ड का जो 2018 का जो साइंस का पेपर होने वाला है, आज मैं वो लेकर के आया हूँ। ठीक है, ज़्यादा आपका टाइम नहीं लूँगा क्योंकि ऑलरेडी आप बड़े प्रेशर के दौर से आप गुजर रहे हैं, लेकिन प्रेशर नहीं होना चाहिए। मैंने तो आपको इतने सारे वीडियोस आपके लिए अपलोड भी करे कि आप टेंशन नहीं लें, प्रेशर नहीं लें, जो होना होगा होगा, जितना टाइम आपके पास बचा है उसी टाइम का हम बिल्कुल प्रीसियस यूज़ करें। बहुत टाइम आपके लिए प्रीसियस है बच्चों, ठीक है, उसी टाइम का आप प्रॉपर तरीके से यूज़ करो और पेपर आपका अच्छा जाएगा, कहीं भी कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। तो आज की वीडियो में मैं साइंस का मैनेजमेंट प्लान लेकर आया हूँ कि साइंस का पेपर हम कम से कम टाइम में कैसे करें और क्या हमारा स्ट्रेटजी और प्लान होना चाहिए। और इस स्ट्रेटजी और प्लान के अंदर में याद रखिएगा कम से कम थर्टी टू फोर्टी मिनट्स का टाइम एग्जाम में आपका मैं सेव करवाने जा रहा हूँ। तो यह वीडियो बहुत प्रीसियस है, जरूर देखिएगा और आराम आराम से देखिएगा। जहाँ भी आपको दिक्कत लगे वहाँ पे वीडियो को पॉज करके देखिएगा और सब्सक्राइब भी प्लीज़ जरूर कीजिएगा मेरे चैनल को। तो सबसे पहले हम डिस्कस कर लें, थोड़ा मैं फास्ट बोलूँगा क्योंकि टाइम कम लगेगा। सबसे पहले हम बात करते हैं तो टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस कितने होंगे। वेरी शॉर्ट आंसर टाइप होगा एक short answer type one, short answer type two, long answer question और प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चंस होंगे। ये तो क्वेश्चंस के टोटल टाइप हो गए। वेरी शॉर्ट आंसर, ठीक है, याद रखिएगा, very short answer, short answer type one, short answer type two, long answer, practical based questions होंगे। यह तो क्वेश्चंस कितने टाइप हो गए। अब याद रखिएगा वेरी शॉर्ट आंसर वाले पार्ट में, ठीक है, दो क्वेश्चन दे रखे होंगे, हर क्वेश्चन का वन मार्क होगा, that means कि टू मार्क्स के होंगे। शॉर्ट आंसर टाइप वन की अगर हम बात करें तो याद रखिएगा बच्चों टू मार्क्स का एक क्वेश्चन होता है, टोटल थ्री क्वेश्चन होंगे, ठीक है, जो सिक्स मार्क्स के होंगे। शॉर्ट आंसर टाइप टू की अगर हम बात करें तो याद रखिएगा टोटल दस क्वेश्चन दे रखे होंगे, थ्री मार्क्स ईच क्वेश्चन का, that means की थर्टी मार्क्स की बात होगी। लॉन्ग आंसर की बात करें टोटल पांच क्वेश्चन, सॉरी टोटल छह क्वेश्चन, टोटल फाइव मार्क्स के आपके सिक्स क्वेश्चन दे रखे होंगे, that means कि थर्टी मार्क्स का आपका वो सेक्शन होगा। इस तरीके से आप प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चंस में छह क्वेश्चन दिए होते हैं, ठीक है, अगर उनके मार्क्स का अगर हम एक, एक क्वेश्चन का जो मार्क होता है, ठीक है, याद रखिएगा दो नंबर का होता है प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चन, ठीक है, इस तरीके से बारह नंबर का आपका वो क्वेश्चन होगा, राइट, ठीक है। यह तो टोटल आपका प्लान हो गया कि कितने टाइप्स के क्वेश्चंस आते हैं। अब बच्चों देखिए मैं आपको टाइम अलॉट कर रहा हूँ। एक बात याद रखिएगा, साइंस के पेपर कहने के पड़े वर्ड्स का लिमिटेशन बहुत जरूरी है। इस चीज़ को तो आप दिमाग में पहले बिठा लें, कहानी नहीं आपको लिखनी है, टू द पॉइंट आपको कंटेंट लिखना है, टू द पॉइंट आपको मैटर लिखना है। मैंने पहले वीडियो में ऑलरेडी आपको समझा चुका हूं। और आप जनरल इंस्ट्रक्शन को जरूर पढ़ें बच्चों, ठीक है। अगर लगता है कि वेरी शॉर्ट आंसर में अगर, अगर हमारा आंसर एक वर्ड में या एक सेंटेंस में होता है तो वहाँ पे कहानी और स्टोरी लिखने की ज़रूरत नहीं है। साइंस में याद रखिएगा टू द पॉइंट आपको आंसर्स के ऊपर मार्क्स मिलते हैं। ऐसा नहीं कि आप अगर वन मार्क के क्वेश्चन में अगर आप दस लाइन लिख देते हैं तो आपको मार्क्स ज़्यादा मिलेंगे। मार्क्स का तो बिल्कुल लिमिटेशन है, वन मार्क्स ऊपर मिलेंगे नहीं और कहीं ना कहीं एग्जामिनर के नज़र में नेगेटिव इंप्रेशन भी क्रिएट होगा। तो बच्चों इस चीज़ को जरूर ध्यान रखिएगा कि जब वेरी शॉर्ट आंसर हम क्वेश्चन करेंगे तो वन वर्ड का क्वेश्चन होता है, या तो उसको वन वर्ड में या वन सेंटेंस में करें। शॉर्ट आंसर टाइप वन की अगर हम बात करें जो टू मार्क्स का एक क्वेश्चन होता है उसके जो वर्ड्स के लिमिटेशन है थर्टी वर्ड्स में उसके आंसर करने चाहिए।
प्लस माइनस दो चार पाँच वर्ड आपका लिमिट हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं कि थर्टी वर्ड्स का आंसर है, आप उसको one hundred two hundred words में करके अननेसेसरली अपने टाइम को भी आप बेकार कर रहे हैं और एग्जामिनर के पास आपका इंप्रेशन भी नेगेटिव होगा और मार्क्स भी आपको अच्छे नहीं मिलेंगे। That means कि कहीं ना कहीं वहाँ मार्क्स भी आपके कटेंगे। शॉर्ट आंसर टाइप टू की बात करें तो उसके आंसर 50 वर्ड्स में आपको करने चाहिए। लॉन्ग आंसर की अगर हम बात करें तो 70 वर्ड्स में उसके आंसर होने चाहिए। तो यह हो गया कि कितने वर्ड्स का क्या लिमिटेशन है। याद रखिएगा, फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, very short answer one word या one sentence, short answer thirty words में होने चाहिए, short answer type two fifty words में होने चाहिए और लॉन्ग आंसर जो है 70 वर्ड्स में होने चाहिए। यह तो आपके कितने टाइप्स के क्वेश्चंस हैं और वर्ड्स का क्या लिमिटेशन है। अब इसके बाद वाले सेक्शन में आते हैं कि हम टाइम कैसे अलॉट करेंगे। टाइम में जरा ध्यान रखिएगा बच्चों, ठीक है। मैंने कहा था कि वेरी शॉर्ट आंसर के दो क्वेश्चन होंगे, एक क्वेश्चन के ऊपर आप थ्री मिनट्स का टाइम दें जो बहुत सफिशियंट टाइम होता है, क्योंकि जब आप किसी क्वेश्चन का आंसर अगर आप एक वर्ड में लिखेंगे तो hardly it will take, hardly it will take thirty five to forty five seconds, right. फिर भी मैं कहता हूं कि कोई दिक्कत नहीं, आप तीन मिनट का टाइम दीजिए, पहले क्वेश्चन को एक बार अच्छे से पढ़िए, पढ़ने के बाद उसको समझिए, समझने के बाद उसके आंसर को लिखिए। तो अगर एक क्वेश्चन के ऊपर आप तीन मिनट का टाइम देते हैं तो टोटल छः मिनट में आपका इस सेक्शन कंप्लीट हो जाएगा। That means कि वेरी शॉर्ट आंसर का सेक्शन। अब हम बात करते हैं शॉर्ट आंसर टाइप वन में। तो मैंने कहा कि शॉर्ट आंसर टाइप वन में याद रखिएगा पाँच मिनट, आप क्या करें, पाँच मिनट एक क्वेश्चन के ऊपर दें जो बहुत ही सफिशियंट टाइम है। तो फाइव मिनट्स अगर आप एक क्वेश्चन के ऊपर देंगे और टोटल थ्री क्वेश्चन अगर आ रहे हैं आपके, that means कि पंद्रह मिनट के अंदर आपका शॉर्ट आंसर टाइप वन का पार्ट आपका कंप्लीट हो जाना चाहिए। अब हम आते हैं शॉर्ट आंसर टाइप टू की बात करते हैं। मैंने कहा कि इसमें टोटल थ्री मार्क्स के दस क्वेश्चन दे रखे होंगे, ठीक है, और थर्टी मार्क्स का इसका वेटेज होगा, याद रखिएगा। तो इस क्वेश्चन में याद रखिएगा शॉर्ट आंसर टाइप टू में क्या करें, छह मिनट आप एक क्वेश्चन के ऊपर दें, that means कि पूरे एक घंटे में आपका यह पार्ट कंप्लीट हो जाना चाहिए। कौन सा, शॉर्ट आंसर टाइप टू की बात में। इस तरीके से वेरी शॉर्ट आंसर पे आप टाइम कितना देंगे, थ्री मिनट्स का। शॉर्ट आंसर टाइप वन में टू मार्क्स वाले पे आप पांच मिनट का दें, और शॉर्ट आंसर टाइप टू में जो है that means कि थ्री मार्क्स वाले क्वेश्चन में आप छह मिनट का टाइम दें आप एक क्वेश्चन के ऊपर। अब हम बात करते हैं लॉन्ग आंसर की बात। लॉन्ग आंसर में फाइव क्वेश्चन होता है बच्चों। इसमें मैं कहता हूं कि बहुत भी अगर ज़्यादा टाइम लगे, ठीक है, तो याद रखिएगा एक क्वेश्चन के ऊपर जो है आप क्या करें, दस मिनट का टाइम दें। दस मिनट का भी अगर आप टाइम देते हैं तो एक घंटे में आपका यह सेक्शन भी कंप्लीट हो जाएगा। याद रखिएगा कितना टाइम देना आपको, ठीक है, एक सेक्-, एक क्वेश्चन के ऊपर आप कितना टाइम देंगे, दस मिनट का टाइम देंगे बच्चों, ठीक है, ध्यान रखिएगा दस मिनट का। एक बार फिर से मैं देख रहा हूँ दो हज़ार अठारह का ही सैंपल पेपर है, ठीक है ना। तो टोटल छः क्वेश्चन होंगे आपके, याद रखिएगा इसमें छः क्वेश्चन होंगे और एक क्वेश्चन के ऊपर अगर आप दस मिनट का टाइम दे रहे हैं अगर आप, तो टोटल साठ मिनट में आपका, that means कि वन आवर में आपका यह सेक्शन, यह सेक्शन कंप्लीट हो जाएगा एक घंटे के अंदर में।
चलिए अब हम आते हैं प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चंस में। सेक्शन बी का जो पार्ट है वहाँ पे टोटल छः क्वेश्चन दे रखे होंगे और मैं कहता हूँ कि एक क्वेश्चन के ऊपर आप तीन मिनट का अगर आप टाइम दें तो 18 मिनट में आप क्या करेंगे, अपने सेक्शन बी के पार्ट को भी कंप्लीट करेंगे। तो इस तरीके से प्रॉपर आपका स्ट्रेटजी और प्लान टाइम का है। अगर आप इस अकॉर्डिंगली अगर अपने पेपर को करते हैं तो करने के बाद I hope कि 30 मिनट्स तो टाइम बड़े मजे में आप सेव करेंगे। और उस 30 मिनट्स के टाइम में एक बार क्वेश्चंस को गो थ्रू करना, अपने आंसर्स को गो थ्रू करना है, प्रॉपर कहीं लेवलिंग छूट गई हो लेवलिंग करना। बच्चों में बार बार आपसे एक ही रिक्वेस्ट करता हूँ कि साइंस में टू द पॉइंट आंसर लिखने के मार्क्स मिलेंगे, कहानी नहीं लिखना आपको, स्टोरी नहीं आपको वहाँ पे फैब्रिकेट करना है, आपको केवल टू द पॉइंट आंसर लिखना है। कोशिश कीजिए कि साइंस का आंसर अगर पॉइंट में बनता हो, ठीक है, तो पॉइंट्स में आप उसको लिखिए। अगर मान लीजिए पॉइंट्स में नहीं भी बनता हो तो उसको पैराग्राफ में करके, दो पार्ट हो तो पैराग्राफ में करके लिखें, ताकि एग्जामिनर को मार्क्स देने में बिल्कुल आसानी हो और बड़े अच्छे तरीके से आपको मार्क्स को दे सकता है। पॉइंट में लिखने में फ़ायदा ये है कि अगर आप किसी क्वेश्चन के अगर दो पार्ट हैं और एक वन मार्क का क्वेश्चन अगर आता है तो पॉइंट में लिखने में एग्जामिनर को बड़ा कन्वीनियंट होता है कि हाफ ऑफ मार्क के सीक्वेंस में फिर आपको मार्क्स दे सके। That means उस केस में कहीं भी आप लूजर नहीं रहेंगे और हमेशा आप गेनर रहेंगे। अब चलिए मानते हैं कि साढ़े दस बजे आप पेपर स्टार्ट करते हैं, टेन थर्टी में पेपर स्टार्ट होता है, तो याद रखिएगा छः मिनट का टाइम मैंने कहा था कि हम वेरी शॉर्ट आंसर पे देंगे। That means कि टेन थर्टी सिक्स तक आपका जो वेरी शॉर्ट आंसर का पार्ट कंप्लीट हो जाना चाहिए। अब अगर मान लीजिए टेन थर्टी सिक्स में फिर हम क्या करते हैं, पंद्रह मिनट को ऐड करते हैं, that means कि शॉर्ट आंसर टाइप वन की बात करें, पंद्रह मिनट उसमें हम ऐड करें तो याद रखिएगा दस बजकर के इक्यावन मिनट, that means कि टेन फिफ्टी वन तक आपका शॉर्ट आंसर टाइप वन का पार्ट कंप्लीट हो जाना चाहिए। अब उसके बाद आते हैं अगर टेन फिफ्टी वन में, टेन फिफ्टी वन में हम अगर क्या करते हैं, अब फिफ्टी को अगर हम ऐड कर देते हैं, that means कि, that means कि मान लीजिए कि उसके बाद वाला जो सेक्शन है, मैंने कहा था कि उस थर्ड वाले सेक्शन में टोटल सिक्सटी मिनट्स का टाइम आपके पास अलॉट, अलॉटेड है, सिक्सटी मिनट का टाइम। That means कि उस केस में दस क्वेश्चन होंगे, एक क्वेश्चन को अगर आप छः मिनट का टाइम देते हैं तो एक घंटे में short answer type two, that means कि थ्री मार्क्स वाले जो दस क्वेश्चन होंगे वो कंप्लीट हो जाएंगे। तो दस इक्यावन में अगर आप साठ मिनट को ऐड कर लें, that means कि इलेवन फिफ्टी वन तक जो है आपका शॉर्ट आंसर टाइप टू का पार्ट भी कंप्लीट हो जाना चाहिए। अब चलिए इलेवन फिफ्टी वन में हम क्या करते हैं बच्चों, इलेवन फिफ्टी वन में फिर हम क्या करते हैं, जो लॉन्ग आंसर क्वेश्चन है, ठीक है ना, पांच नंबर वाले जो छह क्वेश्चन आते हैं तो उसके थ-, ठीक है, वो सबसे मेजर और क्रूशियल पार्ट है। जो सी पार्ट है very short answer, sorry, short answer type two and याद रखिएगा लॉन्ग आंसर, यही दोनों मेन क्रूशियल है जहां पे लिखने की जरूरत पड़ेगी, लेकिन फिर भी उसके आंसर्स को पॉइंट में और पैराग्राफ में करके लिखेंगे तो हमेशा आप सेफ साइड में रहेंगे। तो लॉन्ग आंसर की अगर हम बात करते हैं तो लॉन्ग आंसर में टोटल <clears throat> छः क्वेश्चन होंगे। मैंने कहा था कि एक क्वेश्चन के ऊपर आप दस मिनट का टाइम दीजिए तो एक घंटे में आप लॉन्ग आंसर के भी, को भी आप अच्छे तरीके से कंप्लीट कर सकते हैं। इस तरीके से दस इक्यावन में, टेन फिफ्टी वन में अगर आप लॉन्ग आंसर को स्टार्ट करते हैं, उसमें अगर आप सिक्सटी मिनट्स ऐड कर लेते हैं तो याद रखिएगा आपके पास ट्वेल्व फिफ्टी वन तक, ट्वेल्व फिफ्टी वन तक आप क्या करेंगे, लॉन्ग आंसर को भी आप कंप्लीट कर सकते हैं। आपने पेपर करना साढ़े दस बजे स्टार्ट किया था और बारह बजकर के इक्यावन मिनट तक आप 21 क्वेश्चन 21 क्वेश्चन सेक्शन ए का जो पार्ट है बड़े आसानी से आप कर सकते हैं। बाकी तीन मिनट का टाइम मैंने कहा था कि प्रैक्टिकल बेस्ड हर क्वेश्चन पे अगर आप तीन मिनट का टाइम लगाते हैं तो बारह इक्यावन में अगर आप बारह बजकर के इक्यावन मिनट में अगर आप एटीन को अगर आप ऐड कर दें तो मान लीजिए रफली करीब करीब आप ठीक है, आप एक बज करके पाँच मिनट तक आप पाँच से आठ मिनट तक आप पेपर को कंप्लीट कर सकते हैं। That means कि अगेन जो है बीस मिनट का टाइम तो कहीं नहीं जाता है, तो बीस मिनट का टाइम बड़े आसानी से आप सेव कर सकते हैं। और ट्वेंटी मिनट्स के टाइम में अपने पेपर्स को गो थ्रू, कहीं पे डायग्रामेटिकल बेस्ड क्वेश्चन है वहाँ पे डायग्राम का लेबलिंग और इन सारी चीज़ों के ऊपर आप वर्क कर सकते हैं। तो अगर आप इस प्लानिंग के अकॉर्डिंगली करें तो कहीं भी आपको दिक्कत नहीं आएगी। और मैंने फिर से बताना चाहता हूँ कि इंटरनल चॉइस जो होंगे थ्री मार्क्स वाले में दो क्वेश्चन में दे रखे होंगे और एक क्वेश्चन जो होगा फाइव मार्क्स वाले में इंटरनल चॉइस होगा। कहीं पे एक क्वेश्चन वैल्यू बेस्ड का भी पार्ट आता है और खास करके मुझे ऐसा लगता है कि मेटल्स नॉन मेटल से वैल्यू बेस्ड वाले क्वेश्चन आने चाहिए। यह जो मैंने आपको सर्कुलर बताया, यह जो मैंने क्वेश्चन का पैटर्न बताया, याद रखिए CBSE 2018 का सैंपल पेपर जो है, जो CBSE बोर्ड खुद रिलीज करती है उसके ऊपर और मेरा अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंगली जो हमारे इंस्टीट्यूट के बच्चे इसी टाइम फ्रेम में अगर करते हैं तो और बच्चों को हम प्रैक्टिस भी काफ़ी करवाते हैं तो मैक्सिमम बच्चा कम से कम 25 टू 30 मिनट्स का टाइम अपना सेव कर लेता है अपने पेपर में, जो उसके लिए काफ़ी प्रीसियस होता है फर्दर पेपर को रिवाइज करने के लिए। तो आप अगर इस प्लानिंग के अकॉर्डिंगली करेंगे तो मुझे पूरा विश्वास है कि आप बहुत अच्छे सेफ जोन में हमेशा रहेंगे और आप टाइम अपने सेव कर पाएंगे। मैं लास्ट में फिर से कहना चाहता हूँ कि साइंस का पेपर है बच्चों, कहानी नहीं लिखनी है, टू द पॉइंट आपको आंसर लिखने हैं, पॉइंट में लिखने हैं, आपको पैराग्राफ के फॉर्मेट में लिखने हैं, या सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है, आप पॉइंट्स में अगर आप आंसर लिखेंगे तो कहीं ना कहीं आपके मार्क्स अच्छे आएंगे। और सेकंड पार्ट है, किसी भी क्वेश्चन का आंसर बच्चों छोड़िएगा नहीं एग्जाम में, छोड़ने के लिए कहीं भी नहीं, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। That means अगर आप छोड़ते हैं तो कहीं ना कहीं आप लूजर ही हैं। कुछ भी जो आप दिमाग में थोड़ा सोचें, थोड़ा टाइम लगाएं, जो भी उसके बारे में कुछ टू द पॉइंट अगर बातें हैं, अगर आप उसको पॉइंट में अगर आप लिख देंगे तो कहीं ना कहीं आपको मार्क्स मिलेगा ही और आप सेफ जोन में हमेशा रहेंगे। ऑल द बेस्ट, ठीक है, गॉड ब्लेस यू ऑल. और याद रखेंगे, अभी मैं आज आज ही और मेटल्स नॉन मेटल्स और एक दो चैप्टर के ऊपर कुछ स्ट्रेटजी और प्लान आज मैं वीडियो अपलोड करूंगा। तब तक इस वीडियो को आप देखते रहिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, ठीक है। मुझे पूरा विश्वास है कि आप साइंस का पेपर बहुत अच्छे तरीके से करके आएंगे। बाकी मेरा मेजर सब्जेक्ट मैथमेटिक्स है, मैथमेटिक्स में साढ़े पाँच दिन की छुट्टियों में आपके साथ मैं एड़ी चोटी का जोड़ लगा दूंगा और कहीं भी आपको डेंजर जोन में नहीं रहने दूंगा। आप सबको मैं सेफ जोन में लेकर आऊँगा और आई होप कि आप अच्छे मार्क्स भी लेकर आएंगे। Thank you so much, God bless you all again.